नमस्कार, मैं हूँ आयुषी और आप देख रहे हैं Jansatta. आज महीने की पहली तारीख है और महीने की पहली तारीख का मतलब है खर्चे। महीने की पहली तारीख को सैलरी आते ही अपने महीने भर की प्लानिंग कर लेते हैं। बता दें कि 1 अप्रैल से नया वित्त वर्ष यानी कि नया फाइनेंशियल ईयर शुरू हो गया है। ऐसे में नए वित्त वर्ष में देश में कई सारे बदलाव हुए हैं। खैर, इस सब के बीच आपके लिए एक अच्छी खबर भी है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ ऐसे बदलाव हैं जो आपकी फाइनेंशियल हेल्थ से जुड़े हुए हैं। इनमें शामिल है एलपीजी सिलेंडर के बदले हुए दाम, क्रेडिट कार्ड से जुड़ा बदलाव और इन सभी को मिलाकर नए वित्त वर्ष में ऐसे छह बदलाव हैं जो आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। आइए जानते हैं देश में हुए इन छह बदलावों के बारे में। सबसे पहले आपके लिए अच्छी खबर, बात करते हैं एलपीजी गैस की कीमत की। क्या लगता है आपको एलपीजी की कीमतें बड़ी होंगी या कम होंगी? खैर, हिंट तो मैंने आपको पहले ही दे दिया है, और तो और चुनावी हवा भी चल रही है। ऐसे में एलपीजी का दाम का घटना तो और भी आम बात हो गई है। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। बता दें कि हर महीने की पहली तारीख को ऑयल मार्केटिंग कंपनियां एलपीजी की कीमत में संशोधन करती हैं। इस महीने के पहले दिन भी कंपनियों ने सिलेंडर की कीमतों में बदलाव किया है, लेकिन यहाँ समझने वाली बात यह है कि चेंज घरेलू एलपीजी में नहीं बल्कि 19 किलोग्राम वाली कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमतों में किया गया है। 1 अप्रैल 2024 से दिल्ली में कमर्शियल गैस सिलेंडर की कीमत 30 रुपए से घटाकर सत्रह रुपए हो गई है। और अगर हम कोलकाता की बात करें तो कोलकाता में कमर्शियल सिलेंडर की कीमत बत्तीस रुपए से घटाकर अठारह रुपए हो गई है। मुंबई की बात करें तो यहाँ पर इकतीस रुपए घटाए गए हैं और इसके बाद की कीमत है सत्रह सौ सत्रह रुपए। बता दें कि कुछ दिन पहले ही वुमेन्स डे पर पीएम मोदी ने घरेलू सिलेंडर के दामों में पूरे सौ रुपए की कटौती का ऐलान किया था। इसके बाद हम बात करते हैं ईपीएफओ के नए नियमों के बारे में। पहली अप्रैल से कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ की ओर से 1 अप्रैल को नया नियम लागू किए जाने के बारे में बताया गया था, जो आज से लागू भी हो गया है। इस नियम के तहत ईपीएफ अकाउंट होल्डर जैसे ही अपनी जॉब चेंज करते हैं, उसके साथ ही उनका पुराना पीएफ बैलेंस नए खाते में ट्रांसफर हो जाएगा। इसका फायदा ये होगा कि अब नौकरी बदलने के बाद आपको अपना पुराना पीएफ बैलेंस नए खाते में ट्रांसफर कराने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि ये ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। इसके अलावा नेशनल पेंशन स्कीम यानी कि एनपीएस को और सिक्योर बनाने के लिए Aadhaar based two step authentication system लागू किया गया है। ये सिस्टम सभी पासवर्ड बेस्ड एनपीएस यूजर्स के लिए होगा, जिसे 1 अप्रैल से लागू कर दिया गया है। बता दें कि बीते 15 मार्च को पीएफआरडीए ने इसको लेकर नोटिफिकेशन भी जारी किया था। इसके अलावा फास्टैग को लेकर भी एक बड़ा बदलाव हुआ है। जिन लोगों ने 31 मार्च तक अपने फास्टैग केवाईसी को अपडेट नहीं करवाया था, उनको कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बता दें कि 1 अप्रैल से एनएचएआई ने फास्टैग केवाईसी को अनिवार्य कर दिया गया था, जिसके बाद से अगर आपका केवाईसी नहीं है तो आप फास्टैग का यूज नहीं कर पाएंगे।
आगे हम बात करेंगे insurance regulatory and development authority of India यानी कि आईआरडीएआई ने इंश्योरेंस पॉलिसी के लिए डिजिटलाइजेशन को अनिवार्य कर दिया, जो 1 अप्रैल 2024 से लागू होगा। इस निर्देश के तहत लाइफ, हेल्थ और जनरल इंश्योरेंस सहित अलग-अलग कैटेगरी की सभी इंश्योरेंस पॉलिसीज इलेक्ट्रिक रूप से जारी की जाएंगी। ई इंश्योरेंस में एक सिक्योर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से इंश्योरेंस स्कीम्स को मैनेज किया जाएगा, जिसे ई इंश्योरेंस अकाउंट EIA के रूप में जाना जाता है। सबसे आखिर में और सबसे अहम बदलाव जो देश में हुआ है वो है एसबीआई कार्ड। बता दें कि एसबीआई ने पहले ही घोषणा कर दी थी कि 1 अप्रैल 2024 से क्रेडिट कार्ड के लिए किराया भुगतान लेन देन पर रिवॉर्ड पॉइंट का कलेक्शन बंद कर दिया गया है। इसमें Aurum, SBI card elite, SBI card elite advantage, SBI card plus और सिंपली क्लिक एसबीआई कार्ड शामिल हैं। कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। बाकी देश और दुनिया की खबरों के लिए देखते रहें Jansatta.